प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
तीस अप्रैल शुक्रवार, पहला पाठ प्रेरित चरित अध्याय तेरह पद संख्या छब्बीस से तैंतीस तक। ईश्वर ने यीशु को पुनर्जीवित कर अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर दी। पिसिदिया के अंताकिया पहुंचकर पौलुस ने सभागृह में यह कहा, भाइयों, इब्राहिम के वंशजों और यहाँ उपस्थित ईश्वर के भक्तों, मुक्ति का यह संदेश हम सबों के पास भेजा गया है। यरूशलेम के निवासी तथा उनके शासकों ने यीशु को नहीं पहचाना। उन्हें दंड आज्ञा दिलाकर उन्होंने अनजाने ही नबियों के वे कथन पूरे कर दिए जो प्रत्येक विश्राम दिवस को पढ़कर सुनाए जाते हैं। उन्हें प्राणदंड के योग्य कोई दोष उनमें नहीं मिला। फिर भी उन्होंने पिलातुस से अनुरोध किया कि उनका वध किया जाए। उन्होंने उनके विषय में जो कुछ लिखा है सब पूरा कर उन्हें क्रूस के काठ से उतारा और कब्र में रख दिया। ईश्वर ने उन्हें तीसरे दिन मृतकों में से पुनर्जीवित किया और वह बहुत दिनों तक लोगों को दर्शन देते रहे जो उनके साथ गलीलिया से यरूशलेम आए थे। वे ही अब जनता के सामने उनके साक्षी हैं।
हम आप लोगों को यह सुसमाचार सुनाते हैं कि ईश्वर ने हमारे पूर्वजों से जो प्रतिज्ञा की थी उसे उनकी संतति के लिए अर्थात हमारे लिए पूरा किया है। उसने यीशु को पुनर्जीवित किया, जैसा कि द्वितीय स्रोत में लिखा है, तुम मेरे पुत्र हो, आज मैंने तुमको उत्पन्न किया है। यह प्रभु की वाणी है।
संत योहन के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय चौदह वाक्य एक से छह तक। यीशु ने अपने शिष्यों से यह कहा, तुम्हारा जी घबराए नहीं, ईश्वर में विश्वास रखो और मुझमें भी विश्वास रखो। मेरे पिता के यहाँ बहुत से निवास स्थान हैं, यदि ऐसा नहीं होता तो मैं तुम्हें बता देता, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए स्थान का प्रबंध करने जाता हूँ। मैं वहाँ जाकर तुम्हारे लिए स्थान का प्रबंध करने के बाद फिर आऊँगा और तुम्हें अपने यहाँ ले जाऊँगा, जिससे जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी रहो। मैं जहाँ जा रहा हूँ तुम वहाँ का मार्ग जानते हो। थॉमस ने उनसे कहा, प्रभु, हम ये भी नहीं जानते कि आप कहाँ जा रहे हैं, तो वहाँ का मार्ग कैसे जान सकते हैं? यीशु ने उससे कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ। मुझसे होकर गए बिना कोई पिता के पास नहीं आ सकता। ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रीस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम प्रेरित चरित्र के अध्याय चार उसके वाक्य बीस में पढ़ते हैं। जब पेंतकुस्त के बाद शिष्य यीशु के नाम पर बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार करने लगे, तो धर्मगुरुओं ने, धर्मसभा ने शिष्यों को इकट्ठा किया और उनको धमकी दी और कहा कि यीशु नाजरी का प्रचार नहीं करोगे। प्रेरित चरित्र अध्याय चार वाक्य बीस में पेतरुस कहते हैं कि यह संभव नहीं है। हमने जो देखा और सुना है उसके बारे में ना कहना हमारे लिए असंभव है। हमने जो देखा और सुना है उसके बारे में ना कहना हमारे लिए असंभव है। जिसको सुसमाचार मिला है उसका चुप रहना असंभव है।
हमारे प्रतिदिन के जीवन में भी ये देखने को मिलता है, किसी को भी सुसमाचार मिलता है, सुखद समाचार मिलता है, वो कभी चुप नहीं रह सकता है। प्रभु यीशु के शिष्यों ने यीशु को और यीशु के द्वारा दिए गए सुसमाचार को अपनाया, ग्रहण किया, अनुभव किया और वे अपने आप को शांत नहीं रख पाए। पूरे प्रेरित चरित्र में आप देखेंगे कि वे चारों ओर घूम घूम कर सुसमाचार का प्रचार करते रहे। पूरे प्रेरित चरित्र में विशेष करके हम पौलुस की यात्राओं के बारे में पढ़ते हैं। जब से पौलुस ने सुसमाचार सुना, ग्रहण किया, उस समय से पौलुस एक पागल इंसान की तरह उस सुसमाचार को लेकर चारों ओर घूमने लगता है, भ्रमण करने लगता है, चारों ओर जाकर लोगों को सुनाने लगता है। और आज के पहले पाठ में प्रेरित चरित्र के अध्याय तेरह से हमने सुना कि कैसे पौलुस पिसीदिया के अंताकिया पहुंच जाते हैं और वहां पर सभागृह में पौलुस को मौका दिया जाता है कि वो लोगों को प्रवचन सुनाए। पौलुस ने लोगों के सामने मुक्ति के इतिहास का संक्षिप्त विवरण दिया, जो आपने आज के पाठ में सुना कि कैसे ईश्वर ने इस्राएली जनता को मिस्र देश की गुलामी से छुड़ाकर अपने देश वापस ले आया, राजाओं को नियुक्त किया और अंत में कैसे प्रभु यीशु मसीह इस संसार में आए, यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया, वे मर गए, गाड़े गए और तीसरे दिन मृतकों में से जी उठे, जिसके साक्षी पौलुस कहते हैं हम हैं। पौलुस लोगों के सामने एक वास्तविकता को रखना चाहते हैं। वो वास्तविकता क्या है कि प्रभु यीशु मसीह मानव इतिहास का हिस्सा बनकर आए। यीशु के आने से पहले ईश्वर ने एक जनता को तैयार किया, एक जनता के इतिहास को तैयार किया और यीशु की मृत्यु और पुनरुत्थान के द्वारा ईश्वर ने जीवन का मार्ग हमेशा हमेशा के लिए मनुष्य के लिए खोल दिया। प्रभु यीशु के द्वारा हमारे लिए जीवन का मार्ग खुल गया है। चारों ओर घूम घूम कर पौलुस और अन्य शिष्य यही सुसमाचार सुनाते थे। क्या सुसमाचार? कुरिन्थियों का पहला पत्र अध्याय पंद्रह उसके वाक्य तीन और चार में हम पढ़ेंगे। पौलुस कहते हैं यही सुसमाचार है क्या कि यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मरे, कब्र में रखे गए और यीशु मसीह मृतकों में से जी उठे। चारों ओर घूम घूम कर यही सुसमाचार लोगों को सुनाते रहे कि यीशु जिनको आपने मरवा डाला है, जो कब्र में रखे गए हैं, पुनर्जीवित हुए हैं, हमारे साथ हैं, हम उनका अनुभव करते हैं। एक मसीही जिसने सुसमाचार पाया है कभी चुप नहीं रह सकता है।
अगर हम मसीहियों में सुसमाचार को सुनाने की तीव्र इच्छा नहीं है, इसका मतलब यह है आज तक हमने सुसमाचार पाया नहीं है। जिस मसीही ने इस सुसमाचार को पाया, यीशु को पाया, यीशु के द्वारा मुक्ति का एहसास किया, वो कभी चुप नहीं रह सकता है। प्रेरितों की तरह घूम घूम कर लोगों को बताने का प्रयास करेंगे कि हमने सुसमाचार पाया है, आप भी पा लीजिए। और आज का सुसमाचार यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय चौदह से लिया गया है, वाक्य एक से छह तक। हम जानते हैं यूहन्ना अध्याय तेरह में प्रभु यीशु ने अपने शिष्यों के साथ अपना अंतिम भोज करते हैं और भोजन से पहले प्रभु यीशु ने उठकर शिष्यों के पैरों को धोया, जो शिष्यों के लिए बहुत ही असमंजस में डालने वाली बात थी। वे समझ नहीं पा रहे थे कि प्रभु क्या कर रहे हैं। उसके बाद प्रभु ने भोजन के समय रोटी उठाई, आशीष की प्रार्थना पढ़ी, कहा कि लो और खाओ, ये मेरा शरीर है। दाखरस भी इसी तरह आशीष की प्रार्थना पढ़ने के बाद उनको दिया और कहा कि ये लो और पियो, ये मेरा रक्त है। इन सारी बातों को देखकर, प्रभु के वचनों को सुनकर शिष्य घबरा गए थे। वे समझ नहीं पाए कि आखिर क्या हो रहा है प्रभु को, प्रभु ये क्या कर रहे हैं, क्या हो रहा है, क्या बोल रहे हैं। वे घबरा गए, डर गए। तब प्रभु यीशु ने कहा, तुम्हारा जी घबराए नहीं, ईश्वर में विश्वास रखो और मुझमें भी विश्वास रखो। जीवन की उन परिस्थितियों में जब हम घबरा जाते हैं, डर जाते हैं, यीशु कहते हैं ईश्वर में विश्वास रखो और मुझमें भी विश्वास रखो। आगे प्रभु यीशु कहते हैं, मेरे पिता के यहाँ बहुत से निवास स्थान हैं, यदि ऐसा नहीं होता तो मैं तुम्हें बता देता, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए स्थान का प्रबंध करने जाता हूँ। प्रभु कहते हैं कि मेरे पिता के यहाँ बहुत सा निवास स्थान है। क्या मतलब है निवास स्थान का? निवास स्थान और विशेष करके यहाँ एक रिश्ते से संबंध रखता है। जब कोई आपके यहाँ आना चाहता है तो आप कहते हैं आइए, हमारे यहाँ बहुत जगह है। क्या मतलब है? आप उनको स्वागत करते हैं, आप उनको चाहते हैं। जब प्रभु ने कहा कि मेरे पिता के यहाँ बहुत सा निवास स्थान है, क्या मतलब इसका? मेरा पिता उदार है, उनका हृदय सबके लिए खुला है, वो सबको चाहता है, सभी का स्वागत करता है। और आगे प्रभु कहते हैं कि मैं जाऊंगा और तुम्हारे लिए स्थान का प्रबंध करूंगा और तुम्हें भी ले जाऊंगा, जिससे जहां मैं हूं वहां तुम भी रहो। प्रभु यीशु कहाँ हैं? रोमियो के पत्र के अध्याय आठ वाक्य चौंतीस में संत पौलुस कहते हैं कि प्रभु यीशु पिता के दाहिने विराजमान हैं।
वास्तव में प्रभु यीशु के इस संसार में आने का यही उद्देश्य था कि हर मनुष्य को पिता के सानिध्य के योग्य बनाना, अनंत जीवन के योग्य बनाना, स्वर्ग के लायक बनाना, जिससे जहाँ प्रभु हैं वहाँ हम भी रहें। फिर प्रभु ने अपने शिष्यों से कहा कि मैं जहाँ जा रहा हूँ उसका मार्ग तुम जानते हो। थॉमस ने कहा, प्रभु हम ये भी नहीं जानते कि आप कहाँ जा रहे हैं, तो मार्ग कैसे जानेंगे? तब प्रभु ने उस महान घोषणा उनके सामने रखी। वो घोषणा क्या है? मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ। मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ, मुझसे होकर गए बिना कोई भी पिता के पास नहीं पहुँच सकता है। प्रभु यीशु ने कहा, मैं मार्ग हूँ। इब्रानी में जिस शब्द का इस्तेमाल हुआ है वो शब्द है देरेक। देरेक का मतलब है जीवन शैली। जब प्रभु ने कहा मैं ही मार्ग हूँ, इसका मतलब है प्रभु ही हमारे लिए जीवन शैली है, हमारे लिए उदाहरण है। आप पढ़ेंगे सूक्ति ग्रंथ के अध्याय दो उसके वाक्य आठ में, वह धर्म मार्ग पर पहरा देता और अपने भक्तों का पथ सुरक्षित रखता है। धर्म मार्ग, यही मार्ग है जीवन शैली। उसी अध्याय के वाक्य बीस में हम पढ़ते हैं, इसलिए तुम अच्छे लोगों के पथ पर चलोगे, तुम धार्मिकों के मार्ग से नहीं भटकोगे। तो जब प्रभु यीशु कहते हैं मैं ही मार्ग हूं, इसका मतलब प्रभु ही जीवन शैली है। हर विश्वासी के लिए, हर मसीही के लिए प्रभु यीशु ने एक जीवन शैली तैयार करके दिया है। प्रभु यीशु ने ईश्वर के इच्छा के अनुसार जीवन जीते हुए हमारे लिए एक आदर्श रखा है, एक मार्ग, एक जीवन शैली रखा है। इसलिए हम पढ़ेंगे प्रेरित चरित्र में, बार-बार कई जगह पर बताएँगे, विशेष करके प्रेरित चरित्र के अध्याय नौ उसके वाक्य दो में पढ़ेंगे, मसीहियों को नवीन पंथ के लोग बताया गया है। नवीन पंथ के लोग यानी नए मार्ग पर चलने वाले, नई जीवन शैली जीने वाले। प्रभु यीशु हमारे लिए आदर्श हैं। प्रभु यीशु ने हमारे लिए एक आदर्शमय जीवन शैली रखी है, पिता की इच्छा को पूर्ण करने वाली जीवन शैली। प्रभु ने कहा मैं ही सत्य हूं। प्रभु यीशु के द्वारा ईश्वरीय सत्य हमारे सामने प्रकट हुआ है। यूहन्ना का सुसमाचार अध्याय एक उसके वाक्य चौदह में संत यूहन्ना कहते हैं कि हमने उसकी महिमा देखी और वो अनुग्रह तथा सत्य से परिपूर्ण थे। यीशु के मुख से निकलने वाला एक एक शब्द उस सत्य को प्रकट करने वाला शब्द था, क्योंकि यीशु सत्य थे और यीशु जीवन है। यीशु में जीवन है, यीशु जीवन है। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय ग्यारह वाक्य पच्चीस में प्रभु यीशु कहते हैं, पुनरुत्थान और जीवन मैं हूँ। जो मुझमें विश्वास करता है वो मरने पर भी जीवित रहेगा, और जो मुझमें विश्वास करते हुए जीता है वो कभी नहीं मरेगा, क्योंकि प्रभु यीशु ही जीवन है। प्रकाशना ग्रंथ अध्याय एक उसके वाक्य अठारह में प्रभु कहते हैं, डरो नहीं, आदि और अंत मैं हूँ, जीवन का स्रोत मैं हूँ। यीशु जीवन है। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज प्रभु ने हमारे सामने कुछ महत्वपूर्ण बातें रखी हैं। प्रभु यीशु हमारे लिए जीवन का मार्ग है, जीवन का आदर्श है। प्रभु यीशु की जीवन शैली हमारे लिए जीवन का आदर्श है। प्रभु यीशु हमारे लिए जीवन का स्रोत है। प्रभु यीशु हमारे लिए उस महान सत्य का प्रकटीकरण है। आज हम प्रभु से प्रार्थना करें, प्रभु यीशु तुझे और गहराई से जानने के लिए हमें कृपा दीजिए। आंखें बंद कीजिए। हे प्रभु यीशु, धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, तेरे अनुग्रहों के लिए। हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, तुझे और गहराई से और नज़दीक से जानने के लिए हमें कृपा दीजिए। तेरी जीवन शैली को और गहराई से जानने के लिए हमें कृपा दीजिए। तुझे अपने जीवन का आदर्श मानकर जीवन जीने के लिए कृपा दीजिए। तेरे उस सत्य को अपने मन और हृदय में धारण करने के लिए कृपा दीजिए। तेरे उस जीवन में हमेशा नवीनता प्राप्त करने के लिए, अनुभव करने के लिए हमें कृपा दीजिए। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना, तेरा पवित्र हाथ उन पर रखना, अनुग्रह का हाथ, आशीष का हाथ। हर पल में तेरी उपस्थिति अनुभव करने के लिए कृपा दीजिए। विशेष करके इन दिनों हर प्रकार के कीटाणुओं, हर प्रकार के सूक्ष्माणुओं से इन भाई बहनों को बचा के रखना, सुरक्षा देना। हमारी प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।